नमस्कार दोस्तों, मैं गौरव सर आप सभी का Gaurav ITI ClassesA में स्वागत करता हूं। आज का जो हमारा क्लास है वो employability स्किल का है, जो कि first year के लिए ऑल ट्रेड। आज हम employability स्किल का पांचवा क्लास शुरू करने जा रहे हैं। तो आज रक्षाबंधन है, रक्षाबंधन की आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं। और चलते हैं, आज शुरू करते हैं हम अपना क्लास। तो आज भी हमारा OSHEE का दूसरा पार्ट है, यानी कि आज हम दूसरा पार्ट करेंगे, जो कि OSHE का फुल फॉर्म हम इससे पहले भी बताए थे, यानी occupational safety health and environmental education. यानी इसमें सेफ्टी के बारे में बताया जाता है कि किस तरह से फैक्ट्री में, किस तरह से कहीं इंडस्ट्री में अपने आप को सुरक्षित रखा जा सकता है, ठीक है। और ये आपका Gaurav ITI ClassesA आपका यूट्यूब चैनल है और यही आपका टेलीग्राम लिंक भी है, जहाँ से आप लोग pdf डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो इसी के साथ हम क्लास करना शुरू करते हैं। आज पहला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, जो कि इस क्लास का पहला क्वेश्चन है और OSHE का सोलहवां क्ला क्वेश्चन है। तो इसमें कह रहा है, जलने पर प्राथमिकता, प्राथमिक उपचार देते समय निम्न में से किस एक से बचना चाहिए। यानी कि अगर कोई व्यक्ति अपने कार्य के दौरान अगर जल जाता है तो उसको क्या नहीं करना चाहिए। तो ऑप्शन ए में है महलम और क्रीम, ऑप्शन बी में है बर्फीली पानी, और ऑप्शन सी में है ए एवं बी दोनों, और ऑप्शन डी में है ठंडा या गुनगुना बहता पानी। तो देखिए ऑप्शन नंबर ए में जो दिख रहा है महलम या क्रीम, तो जब तक कोई जानकारी ना हो किसी क्रीम की तब तक उसे कोई अलग से क्रीम नहीं लगाना चाहिए, तो एक नंबर तो नहीं होगा। ऑप्शन नंबर बी कह रहा है कि बर्फीला पानी, तो बर्फीला पानी नहीं दिया जाता है अगर कोई जल जाए तो, तो इसलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए एवं बी, यानी कि ए एवं बी दोनों में से किस कोई नहीं देना चाहिए। यहाँ कह रहा है बचना चाहिए, यानी कि क्या नहीं देना चाहिए, तो ना तो कोई क्रीम देना चाहिए और ना ही बर्फीला पानी देना चाहिए, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ए और बी, ए और बी दोनों से बचना चाहिए। और देना क्या चाहिए, या तो कोई आपके पास नॉर्मल ठंडा पानी है वो दीजिए, या गुनगुना बहता पानी, यानी ये भी नॉर्मल पानी का बात कर रहा है, तो ये आप दे सकते हैं। ऑप्शन नंबर डी जो है ये आप जले हुए व्यक्ति को दे सकते हैं, लेकिन कोई महलम क्रीम या फिर कोई बर्फीली पानी आप नहीं देंगे, ठीक है। नेक्स्ट कर रहा है हजार्ड्स आर कॉज बाय, यानी कि खतरे डैश के कारण हो सकते हैं। खतरा किसके किसके कारण हो सकता है, तो कुछ लोग के कारण भी हो सकता है, यानी कि उसकी गलती के कारण, कुछ उपकरण के कारण भी हो सकता है, अगर कोई मशीन पे काम करता है वो ढीला ढाका हो और उड़ के आपके ऊपर पड़ सकता है। उसके बाद वातावरण का भी आपके ऊपर इफेक्ट पड़ सकता है, यानी कि वहाँ बहुत बहुत धुआं धुआं हो रहा है या फिर कोई कण उड़ रहा है, तो इससे भी आपको प्रभाव पड़ सकता है, आप खतरा में जा सकते हैं। तो इसलिए ऑप्शन नंबर डी कर रहा है ऊपर के सभी, यानी कि ऊपर के सभी के कारण खतरे हो सकते हैं, इसलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ चलते हैं, जो कि अठारह नंबर क्वेश्चन है। इसमें कह रहा है डैश जब कोई वस्तु उपकरण का टुकड़ा या सामग्री कार्यकर्ता के संपर्क में आ जाती है तो श्रमिक को चोट लगती है। यानी कि किसी भी चीज़ से जैसे कि टकरा जाना, मशीन पर कार्य करते हुए कोई टूल आपके ऊपर उछल के आ जाए या फिर आप अपनी सुरक्षा का ध्यान नहीं रखे हैं, किसी कारण से आप मशीन के संपर्क में आ जाते हैं, तो ये जो चोट लगता है ये आपका कौन सा खतरा कहलाता है? तो ये आपका शारीरिक खतरा होगा, क्योंकि चोट जो लगेगा वो आपके शरीर में लगेगा ना, तो ये रासायनिक खतरा यानी कि किसी प्रकार का रसायन नहीं है, यानी कि किसी वस्तु के संपर्क में आ जाना, किसी के, के में टकरा जाना, ये आपका रासायनिक खतरा नहीं होता है, ना ही जैविक खतरा होता है, यानी कि इसमें कोई वायरस आपके ऊपर जो अटैक नहीं करता है, और ना ही मनोवैज्ञानिक खतरा होता है, यानी कि इसके ऊपर आपको मनोवैज्ञानिक तरीके से यानी कि किसी भी तरीके से आपके दबाव या फिर कोई प्रेशर नहीं दिया जाता। तो इसलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, शारीरिक जोखिम जोखिम। अगला क्वेश्चन कर रहा है, आग आग या फिर असमान सतह, ऊंचाई पर काम करना, असुरक्षित विद्युत उपकरण डैश खतरे पैदा कर सकते हैं। यानी कि इस प्रकार का जो काम होता है जिसमें कि आप आग के संपर्क में कोई काम कर रहे हैं या फिर असमान सतह, यहाँ पे जहाँ पे आपका समान सतह जो है वो समतल नहीं है किसी भी तरह से, जैसे कि कहीं ढसा हुआ है कुछ इस तरह से, या ऊंचाई पर काम कर रहे हैं, या फिर असुरक्षित विद्युत उपकरण यानी कि जिसमें आप अपना जो भी सुरक्षा होता है वो आप नहीं लगाए हुए हैं और विद्युत का काम कर रहे हैं यानी कि बिजली का काम कर रहे हैं, तो वहाँ पे कौन सा खतरा पैदा हो सकता है? तो वहाँ भी आपका शारीरिक जोखिम ही होगा। ऑप्शन नंबर ए जो दिख रहा है ये शारीरिक जोखिम है, ये ही हो सकता है क्योंकि आपको शारीरिक रूप से ही चोट लग सकता है। ठीक है, तो इसलिए का right answer option number A हो जाएगा। नेक्स्ट बीस नंबर कहता है, रसायनों के जहरीले गुणों के कारण होने वाले खतरे को डैश के रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है। यानी कि आपके ऊपर रसायन का कोई छिड़काव हो जाए या फिर आप रसायन में अपना हाथ डाल दें, यानी कि रासायनिक होता है जिसमें कि केमिकल का कोई भी काम किया जाता है, तो वो खतरा जो होता है वो किस रूप से आपके ऊपर इफेक्ट करेगा, यानी कि वो शारीरिक जोखिम होगा या फिर रासायनिक जोखिम या जैव वैज्ञानिक या जैविक खतरे या फिर मनोवैज्ञानिक। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो केमिकल हो जाएगा, यानी कि रासायनिक तौर पर। यहाँ पे कहा ही रहा है रसायनों से जो खतरा होता है वो रासायनिक खतरे होते हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही हो जाएगा, रासायनिक खतरे यानी केमिकल हजार्ड्स। क्वेश्चन नंबर इक्कीस कह रहा है, रासायनिक खतरे डैश के कारण हो सकते हैं, यानी कि रासायनिक खतरा किन किन कारणों से हो सकता है। तो ऑप्शन नंबर में देख लीजिए, तो ऊपर का है ज्वलनशील पदार्थ, तो अगर कोई ज्वलनशील पदार्थ है यानी कि कोई ऐसा पदार्थ है जो ज्वलनशील है, कोई हो सकता है एक विलयन हो सकता है ये, या फिर कोई गैस भी हो सकता है, तो ये ज्वलनशील पदार्थ भी हो सकता है। ऑप्शन नंबर बी में जो दिख रहा है सं, संक्षारक पदार्थ यानी कि जंग लगने वाला पदार्थ, उससे भी किसी भी प्रकार का आपको खतरा हो सकता है। उसके बाद ऑक्सीजन ऑक्सीकरण पदार्थ यानी कि आग लगने वाला, ये भी कर रहा है। तो ऊपर के सभी यानी कि ऑप्शन नंबर डी जो कर रहा है, ऊपर के सभी जो भी दिए गए हैं ऑप्शन में वो सब कारण हो सकता है आपके रासायनिक खतरे के कारण हो सकते हैं। तो इसलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, यानी कि ज्वलनशील पदार्थ, संक्षारण पदार्थ, ऑक्सीकरण पदार्थ, ये सभी आपके रासायनिक खतरे के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर बाईस कह रहा है, बैक्टीरिया और वायरस कवक, कीट या जानवरों के काटने, जहरीले पौधे, पशु अपशिष्ट, मानव अपशिष्ट डैश के कारण बन सकते हैं। ये किस प्रकार के कारण बन सकते हैं आपको खतरा पहुंचाने का? ये बाईस नंबर का क्वेश्चन कर रहा है। देखिए शारीरिक खतरा, ये कि कोई भी बैक्टीरिया अगर आपको काटे, कोई कवक या फिर किसी प्रकार का वायरस, इन सब के आप अगर संपर्क में आते हैं तो यहाँ आपको जैव खतरे होते हैं, यानी कि आपको बायोलॉजिकल हजार्ड्स होता है, ठीक है, क्योंकि इसमें ना तो आपको कोई शारीरिक रूप से कोई परेशान कर रहा है, यानी कि कुछ चोट लग रहा है, या फिर रासायनिक रूप से कुछ भी नहीं हो रहा है, यहाँ पे कोई रसायन नहीं उड़ रहा है। यहाँ पे कर रहा है कवक, जो कि ये सभी जीव होते हैं और ये जैविक रूप से आपको खतरा पहुँचा सकता है, इसलिए इसका right answer option number C हो जाएगा, जैविक खतरे। ऑप्शन नंबर डी में इसका होता मनोवैज्ञानिक खतरे, तो यहाँ भी मनोवैज्ञानिक खतरा भी आपके ऊपर नहीं हो रहा है, ठीक है। तेईस नंबर का रहा है, जीवों या अन्य हानिकारक जीवों द्वारा उत्पादित पदार्थों के कारण जैविक खतरे उत्पन्न होते हैं, यानी कि ये कथन जो कर रहा है ये सही है या फिर गलत है। जीवों या अन्य हानिकारक जीवों के द्वारा, यानी कि जो भी खतरा हो रहा है वो सब जीवों के द्वारा ही हो रखा है, तो वो जैविक खतरे के अंतर्गत आता है, तो इसलिए इसका right answer option number A हो जाएगा, यानी कि ये ट्रू है, यानी कि ये बात जो है बिल्कुल सत्य बात है कि जीवों के द्वारा या अन्य हानिकारक जीवों के द्वारा आपसे के ऊपर जो उत्पादित पदार्थों के कारण जो खतरा होता है वो जैविक खतरा होता है, इसलिए इसका right answer option number A हो जाएगा। चौबीस नंबर का रहा है, कार्यस्थल पर अत्यधिक दबाव, कार्यस्थल पर संघर्ष, उत्पीड़न डैश का कारण बन सकता है। आपके ऊपर कार्य का अधिक प्रेशर कर सकता है, या फिर आपके ज़रूरत से ज़्यादा ओवर टाइम, या फिर आपके ऊपर कह सकता है कि आपको एक दिन में इतना काम करना है, इस प्रकार का टारगेट करना, ये सारा सारा काम किस खतरे के अंतर्गत आता है। तो ये शारीरिक खतरा नहीं होगा, यानी कि आपको कोई पीट नहीं रहा है, ना ही रासायनिक खतरा होगा, किसी प्रकार का आपके ऊपर केमिकल नहीं छिड़क रहा है, या फिर जैविक खतरा भी नहीं होगा, यानी ये कोई वायरस का खतरा नहीं है। ये मनोवैज्ञानिक खतरा होता है, जिसे हम साइकोलॉजिकल हजार्ड्स कहते हैं, यानी कि आपके ऊपर मानसिक तौर पे आपको दबा दिया जाता है, आपको परेशान किया जा सकता है, तो ये आपको मनोवैज्ञानिक खतरे के अंतर्गत आता है। तो इसका right answer option number D हो जाएगा, फिर साइकोलॉजिकल हजार्ड्स। पच्चीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है, डैश चोट के जोखिम को काम करता है, कम करता है, सॉरी कम करता है, प्रदर्शन में सुधार करता है और उत्पादकता बढ़ाता है। यानी कि किस कारण से, कौन सा ऐसा शास्त्र है किसको पढ़ने से आप चोट के जोखिम को कम कर सकते हैं, प्रदर्शन में सुधार कर सकते हैं और उत्पादन को बढ़ा सकते हैं। तो इसका जो राइट आंसर है ऊपर में ही दिख रहा है आपको, श्रम दक्षता शास्त्र, जिसे हम एर्गोनॉमिक्स कहते हैं, इकोनॉमिक्स नहीं एर्गोनॉमिक्स। इसको पढ़ के, जैसे कि आप इकोनॉमिक्स पढ़ के आप अर्थशास्त्र के बारे में अच्छा नॉलेज प्राप्त कर सकते हैं, उसी तरह से एर्गोनॉमिक्स जो होता है उसको आपको किस तरह से फैक्ट्री में काम करना है, लेबर को किस तरह से चलाना है, क्या उसको सुरक्षा देना है, इस तरह की जो भी बातें होती है वो सारा सारा एर्गोनॉमिक्स यानी कि श्रम दक्षता शास्त्र में पढ़ा जाता है। इसलिए इसका right answer option number A हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन कर रहा है, अच्छी रोशनी, सही तापमान, कम शोर और कंपन के साथ एक आरामदायक वातावरण बनाए रखना डैश का उदाहरण हो सकता है। यानी कि ये किसका उदाहरण है, यानी क्या करके आप इस सबको सुधार कर सकते हैं, यानी कि अच्छी रोशनी दे सकते हैं, सही तापमान ला सकते हैं, कम शोर शराबा हो, हो और कंपन कम हो, तो ऐसा आरामदायक वातावरण आप कैसे बना सकते हैं? तो इकोनॉमिक्स पर के नहीं, इसका right answer option number C में दिख रहा है इर्गोनॉमिक्स, यानी कि श्रम दक्षता शास्त्र। तो श्रम दक्षता शास्त्र में आपको श्रम के बारे में सारा सारा जानकारी दिया जाता है, तो आप श्रम दक्षता शास्त्र को पढ़ के ये सारा सारा काम कर सकते हैं, अच्छा से मेंटेन इसको कर सकते हैं, इसलिए इसका right answer option number C हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्ताईस नंबर का, एर्गोनॉमिक कार्य वातावरण किसके द्वारा बनाया जाता है? यानी कि एर्गोनॉमिक कार्य जो होता है वो वातावरण जो होता है, जो कि एर्गोनॉमिक्स पर के लोग जो वातावरण बनाते हैं वो किसके द्वारा बनाया जाता है? तो ऑप्शन ए में अक्सर उपयोग की जाने वाले वस्तुओं को आसान पहुंच के भीतर, यानी कि जो उपयोग करना है, जिसको कि आप बार-बार उपयोग कर रहे हैं अपने एक दिन में, तो उसको कहाँ रखना है, तो आप आपके पहुंच के भीतर रहना चाहिए, यहाँ कि आप पहुंच सकते हैं, फटाफट आप उसके नज़दीक पहुंच सकते हैं, तो इसको रखना चाहिए आपके सामने, यानी कि आपके पास रखना चाहिए। ऑप्शन नंबर बी कह रहा है कंधों को आराम और पीठ, कंधों को आराम से पीठ और गर्दन की सीधी स्थिति में बनाए रखना, जैसे कि कोई भी काम ऐसा ना हो जिससे कि कोई झुक के काम कर रहा है या फिर कोई लटक के काम कर रहा है, ऐसा काम ना हो, यानी कि कंधा सीधा हो और पीठ और सीधा हो, यानी कि सीधा रूप से शारीरिक रूप से वो सही रहे, इसके लिए ये एर्गोनॉमिक्स भी आपको ये आज्ञा देता है कि इस तरह से काम करना चाहिए। ऑप्शन नंबर सी कह रहा है गतिशीलता प्रदान करना और मुद्रा में परिवर्तन करना, यानी कि आपको गतिशील करना, जैसे कोई ऐसा काम ना हो जिससे आप एक टक एक तरफ देख रहे हैं और वहीं काम कर रहे हैं, तो ऐसा ना हो, हाथ पैर थोड़ा इधर उधर भी करने वाला काम होना चाहिए जिससे कि आपका शरीर थके नहीं, क्योंकि आपको अगर एक घंटा कहीं पे चुपचाप खड़ा रहने के लिए कह दिया जाए तो ये भारी होता है उसके तुलना में जैसे कि आप एक घंटा चलने के लिए कहा जाए, आप एक घंटा चल सकते हैं लेकिन एक घंटा एक ही मुद्रा में खड़ा नहीं रह सकते, तो इसलिए कह रहा है गतिशील मुद्रा होनी चाहिए, जैसे कि आप हाथ पैर इधर कर सकते हैं और मुद्रा में परिवर्तन, यानी कि उसी को दिशा में परिवर्तन, आप मुद्रा परिवर्तन कर सकते हैं, एक ही तरह से आप खड़ा नहीं रहें। इसलिए ऊपर का जो सभी है ये किया जाता है एर्गोनॉमिक्स पढ़ के, ठीक है। अगला क्वेश्चन कर रहा है किसी भी पुरानी बीमारी को संदर्भित करता है जो काम या व्यावसायिक गतिविधि के परिणा-, परिणाम स्वरूप होता है, यानी कि कौन सा बीमारी है जो कि आप अपने व्यवसाय के अंतर्गत कर रहे हैं और वहाँ पे आपको ये बीमारी हो सकता है, तो वो आपका होता है व्यावसायिक खतरा, जो व्यावसायिक खतरा नहीं व्यावसायिक रोग होता है। ऑप्शन नंबर ए में दिख रहा है व्यावसायिक रोग होता है जो कि आपको व्यवसाय करने से होता है, जैसे कि कहीं पे अधिक धुआं उठ रहा है तो वहाँ आपको फेफड़े के कैंसर या फिर इस तरह से कोई भी डिजीज हो सकता है, तो ये आपका व्यावसायिक रोग होता है।
अगला क्वेश्चन कर रहा है, प्रदूषण, रसायनों, धुआं के संपर्क में आने से डैश हो सकता है, यानी कि जहाँ पे धुआं हो, अधिक प्रदूषण हो, उससे क्या हो सकता है? तो बहरापन तो नहीं होगा क्योंकि बहरापन शोर से होता है। तो इसका right answer option number A दिख रहा है, फेफड़े का कैंसर। तो अगर कहीं पे अधिक धुआं हो, कहीं अधिक प्रदूषण हो, रसायनों हो, तो इसमें आपको फेफड़े का दिक्कत हो सकता है, इसलिए इसका right answer option number A हो जाएगा। तीस नंबर कह रहा है, काम के माहौल में तेज आवाज़ का कारण बन सकता है, यानी कि अगर आप काम कर रहे हैं वहाँ पे अगर बहुत तेज आवाज़ आ रहा है, यानी कहीं शोरगुल हो रहा है, तो वहाँ पे आपको क्या दिक्कतें आ सकती है? तो फेफड़ा का कैंसर नहीं, आवाज़ से फेफड़ा का कैंसर नहीं होता है। यहाँ है बहरापन, यानी कि आपको अगर ज़रूरत से ज़्यादा आवाज़ में बोला जाए या फिर कहीं मशीन का शोर हो रहा हो तो वहाँ आपको बहरापन का शिकायत हो सकता है। इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर जो है बी हो जाएगा, यानी कि बहरापन का आपको शिकायत हो सकता है अगर आप तेज़ माहौल में हैं। तो आज का ये तीस क्वेश्चन था, बाकी भी कुछ क्वेश्चन बचे हुए हैं ई ओ एस एच ई ई से, तो इसको हम अगले क्लास में करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।